हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ज्योति, आप देख रहे हैं Jsingh घर की रसोई। एक बार फिर से मैं आप सभी के साथ एक नई रेसिपी शेयर करने वाली हूं।
जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होने वाला है।
अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें, जिससे हमारी यह वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज मैं बनाऊंगी एक वो है मखाने की खीर। मखाना हेल्दी होने के साथ साथ जब खीर बने तो टेस्टी भी होता है। तो वीडियो को ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। यहाँ मैंने मखाना लिया है, ये मैंने ड्राई फ्रूट्स लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, मखाना हमारा हल्का सा सुनहरा हो गया है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। गैस चलते हैं गैस की तरफ। बर्तन लिया है, हाफ टेबल स्पून देसी घी ऐसे डाल दें आप। ये जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिया था इसको हम इसमें ऐसे डाल देंगे, इसको फ्राई कर लेंगे। इसको हल्का सा ऐसे फ्राई कर लें आप। ये ड्राई फ्रूट्स हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। ये मैंने 2 गिलास दूध लिया है, छोटा गिलास है। दूध को ऐसे बराबर ऐसे चलाते रहना है। ये जो मैंने मखाने फ्राई किया है इसको मिक्सर करके पीस लेना है। ये मैंने मखाने को भुर्रे जैसे बना लिया है। हम इसमें इसको डाल देते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट खीर बनकर तैयार हो गया हमारी। इस तरीके से आप इसको ज़रूर बनाएं। नवरात्रि में आप इसको 2 दिन तक बना के रख भी सकते हैं, स्टोर करके फ्रिज में लगा सकते हैं।
ये जो मैंने ड्राई फ्रूट्स फ्राई किया था मिक्सचर मशीन में दरदरा पीस लिया है। आप या तो काट कर भी डाल सकते हैं, आप अपनी इच्छा अनुसार आपको जैसे पसंद हो। अब हम इसको इसमें डाल देते हैं और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, हमें कमेंट करके बताएं कि मेरी यह रेसिपी आपको कैसी लगी। बुरादा, घड़ी का बुरादा ऐड कर देते हैं।
यहाँ मैं 2 चम्मच चीनी डालूंगी, क्योंकि मुझे मीठा ज़्यादा पसंद नहीं है। आप अपनी इच्छा के अनुसार चीनी ऐड कर सकते हैं, जितना आपको मीठा पसंद हो। मखाने की खीर बनकर रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक बर्तन में पलट लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मखाने की खीर हमारी बनकर रेडी है। इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाएं और घर में सबको खिलाएं और हमें कमेंट करके बताएं कि ये रेसिपी हमारी कैसी लगी। अगर मेरी यह रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।